दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था blogspot पर आप कैसे फ्री में एक वेबसाइट बना सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो देख लें पहले। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे कैसे आप फ्री वेबसाइट पर कस्टम थीम लगाकर अपनी वेबसाइट को प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले Custom Theme upload करने के लिए आपको यहाँ पर थीम ऑप्शन शो हो रहा है, वहाँ पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह का कुछ पेज ओपन होगा आपके सामने। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ कस्टमाइज। तो कस्टमाइज पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का कुछ ऑप्शन शो होगा, रिस्टोर बैकअप। तो रिस्टोर पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों, आपको थीम अपलोड करनी है तो रिस्टोर पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का पॉपअप पेज शो होगा। तो दोस्तों, इस पर आपको अपलोड का ऑप्शन शो होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो अपलोड पर क्लिक कर देंगे। तो अपलोड पर क्लिक करने के बाद आपके कंप्यूटर के फाइल में आप पहुंच जाएंगे। तो वहां पर आपको पहले से ही कस्टम थीम रखी होनी चाहिए, तो आप उस थीम को सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं अपने लैपटॉप के में जहां भी मैंने थीम रखी है, S M L, S M L file जो होती है, आपको याद बताना चाहेंगे दोस्तों, एस एम एल फाइल ही ब्लॉगर पर अपलोड होती है। तो मैंने एस एम एल फाइल पहले से ही रखा हुआ है, तो एस एम एल थीम को मैं अपलोड कर दूंगा। तो यहाँ सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद ओपन पर क्लिक कर दूंगा तो ये मेरी जो थीम है अपलोड हो जाएगी। तो ये जैसे मैंने यहाँ पर सिलेक्शन कर दिया पहले से, अब यहाँ पर ओपन पर क्लिक करूँगा तो ये थीम जो है हमारे blogspot पर अपलोड होने लगेगी। तो दोस्तों, ये थीम जो है यहाँ पर लेफ़्ट साइड में लेफ़्ट साइड में आप नीचे देख सकते हैं रिस्टोर हो रही है। तो दोस्तों, ये जो है अपलोड कंप्लीट हो चुका है। अब हम अपनी वेबसाइट को खोल के देखेंगे किस तरह का लुक आया है दोस्तों। तो दोस्तों, हम अपनी वेबसाइट को व्यू कर लेते हैं। तो इस ये थीम जो है आपको कुछ इस तरह का शो होगा। तो नेको का ये थीम है, तो मैंने इसे अपलोड किया है। अभी मैंने कोई भी पोस्ट नहीं किया है। आगे आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो अभी के लिए आपको थीम अपलोड करना बता दिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे आप थीम के मेनू बार को कैसे एडिट करें। जैसे यहाँ पर ये मेनू बार दिया हो तो आप अपनी वेबसाइट जिस तरह की है उस तरह का मेनू आप कैसे दे सकते हैं। जो भी आपको कैटेगरी रखना है अपने वेबसाइट का वो कैसे करेंगे हम उसको भी जानेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं और पाएँ सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।